Hi guys, welcome to Makeovers by Muskan YouTube video. 2023 में मैंने डिसाइड किया कि कुछ कुछ न्यू करेंगे and YouTube is one part of it. तो अभी जो आपने लुक देखा था हम उसका आई मेकअप इस वीडियो में सीखेंगे। सबसे पहले मैंने टार्ट शेप टेप कंसीलर को मॉडल की आई पे लगाया और एक फ्लफ़ी ब्रश के साथ इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। साथ में आप देख रहे हो कि मैं फ़ैन यूज़ करती हूँ ताकि जो प्रोडक्ट है वो साथ साथ ड्राई होता रहे और अच्छे से स्किन पे स्टिक हो जाए। और मैं इवनली पूरी आई पे इस ब्रश की हेल्प से डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगी प्रोडक्ट। थोड़ा सा टाइम चाहिए, अगर आपके पास फ़ैन नहीं है तो आप वेट कर लेना और फिर ब्लेंडिंग स्टार्ट करना प्रोडक्ट की ताकि वो अच्छे से स्टिक हो जाए। अब मैंने यहाँ पे ब्राउन पेंसिल ली है स्विस ब्यूटी की। आप फॉरएवर 52 या किसी और अच्छी ब्रांड की भी आई पेंसिल ले सकते हो जो ईजिली ग्लाइड हो जाए आपकी आई पे। और मैं इसको आई लिड पे अप्लाई कर रही हूँ, आई लिड से ऊपर नहीं जा रही हूँ। और यहाँ पे दोनों लिड्स पे ब्राउन कलर की पेंसिल इस तरीके से अप्लाई कर दी। अब मैंने एक पेंसिल ब्रश लेके और इस ब्राउन पेंसिल के प्रोडक्ट को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ ताकि जो इसकी हार्शनेस थी कॉर्नर्स की वो रिमूव हो जाए। और फिर मैं फॉरएवर 52 की ब्लैक पेंसिल सिर्फ सेंटर पे लगा रही हूँ, लिड के सिर्फ सेंटर पे दोनों आईज। मैं सेम क्रीज ब्रश लूँगी और इसकी भी हार्शनेस को रिमूव करूँगी जो इसकी बाउंड्रीज़ हैं ब्लैक कलर की। इसको देखो इस तरीके से ब्लेंड करूँगी ताकि इसकी भी हार्शनेस चली जाए। थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा पेशेंस चाहिए होगा, लेकिन इवेंचुअली वो धीरे धीरे करके हार्शनेस चली जाएगी। मैंने एक थोड़ा सा बड़े साइज़ का क्रीज ब्रश लिया है जो कि क्लीन है ताकि मेरी हार्शनेस ईजिली चली जाए। और ये देखो मैं इस तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ दोनों साइड और अपनी फिंगर्स भी यूज़ करूँगी मैं ताकि हार्शनेस कम्प्लीटली चली जाए। अब मैं Morphe 39A palette use करके आई मेकअप करूँगी। मैंने पैलेट में से डीप ब्राउन कलर लिया है और अब मैं लिड के कॉर्नर्स पे डिपॉजिट कर रही हूँ अपने क्रीज ब्रश को ही यूज़ करके। देखो मैं सेंटर तक आ रही हूँ पर मैंने ज़्यादा जो प्रोडक्ट है वो कॉर्नर कॉर्नर पे रखा है और सेंटर पे आते आते कम रखा है। सिमिलरली दूसरी आई पे भी अप्लाई कर देंगे। मैं नेक्स्ट स्टेप भी सेम करूँगी, बस मेरा जो कलर है अब डार्क हो गया है। अब मेरा पहले वार्म था थोड़ा ब्राउन, अब थोड़ा डार्क ब्राउन हो गया है। बट मैं सेम तरीके से अपनी आई लिड पे बाहर ज़्यादा और अंदर कम डिपॉजिट करूँगी। अब मैं ब्लेंडिंग ब्रश लेके इस ब्राउन की एजेस को ब्लेंड करूँगी और ब्लेंड तब तक करना है जब तक कि बिल्कुल हार्शनेस रिमूव हो जाए। The more you blend, जितना ज़्यादा हम ब्लेंड करेंगे उतना ही स्मूथ और फ्लॉलेस हमारा आई मेकअप लगता है। ब्लेंडिंग में थोड़ा सा टाइम लगेगा। देखो सर्कुलर सर्कुलर मोशन में आपको बिट बाय बिट करके ब्लेंड करना है, लेकिन जब फाइनल आउटकम आएगा तो ब्लेंडेड आई शेडो सबसे प्यारा लगता है। मैंने सेम पैलेट में से ब्लैक कलर अपने क्रीज ब्रश में लेके आउटर साइड पे डिपॉजिट किया है और अब इसको भी उसी तरीके से ब्लेंड करूँगी जैसे मैंने ब्राउन और लाइट ब्राउन को ब्लेंड किया था। नेक्स्ट मैंने एक फ्लैट आई शेडो ब्रश में टार्ट शेप टेप कंसीलर लेके और उसको आईज़ के इनर कॉर्नर से लगाना स्टार्ट करेंगे और इस तरीके से बहुत प्रिसिजन के साथ हमें उसे हाफ वे तक लगाना है।
और इसी तरीके से हमने दोनों आईज़ पे क्रीज क्रिएट कर दी है। अब मैं आईज़ पे ब्यूटीफुल गोल्ड ग्लिटर अप्लाई करूँगी, तो मैं उससे मिलता जुलता इस पैलेट से गोल्ड पिगमेंट लूँगी पहले। ये अनास्तासिया बेवर्ली हिल्स की रिवेरा पैलेट है, तो मैं मिलता जुलता पिगमेंट एक आई शेडो ब्रश में लेके और फिर अपनी क्रीज पे अप्लाई करूँगी उस पिगमेंट को। ये मेरे ग्लिटर का बेस हो गया। अगर मैं डायरेक्ट ग्लिटर लगा लेती तो इतना ज़्यादा पॉप्ड आउट नहीं लगेगा, इसलिए ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है। जब ये स्टेप हो जाए इसके बाद मैं कोई भी ग्लिटर ग्लू लूँगी। मैंने यहाँ पे मेकअप स्टूडियो की टू वे जेल ली है और मैं इसको सिर्फ क्रीज जितना हमने कंसीलर और पिगमेंट से बनाया था उस पर लगा के और फिर ग्लिटर टैप टैप मोशन में अप्लाई करूँगी वेरी स्लोली, ताकि मेरा ग्लिटर फॉल आउट कम हो और ग्लिटर अच्छे से स्टिक हो जाए। स्टेप के लिए आप कोशिश करो कि आप फ्लैट आई शेडो ब्रश लो, ताकि देखो मैं एजेस कितने स्मूथली ग्लिटर अप्लाई कर पा रहे हैं। नहीं तो अगर आप कोई राउंड ब्रश लोगे तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है आपको इस फिनिश के साथ ग्लिटर अप्लाई करने में। अब मैं फॉरएवर 52 की ब्लैक काजल पेंसिल लेके और आउटसाइड से हाफ वे इनर साइड तक आऊँगी। मैं कंप्लीट इनर साइड तक नहीं आ रही और मैं थोड़ा सा इसको थिक ही अप्लाई कर रही हूँ because मेरे को आगे जाके इसको ब्लेंड ही करना है, तो थिक अप्लाई करोगे तो अच्छा ही है। अब मैंने एकदम टाइनी सा आई शेडो ब्रश लिया है और मैं इस ब्लैक को ब्लेंड कर रही हूँ एक smudged eyeliner look effect देने के लिए। और मैं थोड़ा थोड़ा जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वो अंदर वाली साइड इनर कॉर्नर्स पे भी डिपॉजिट कर दूँगी। अब मैंने इसी ब्रश से थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया इस आईलाइनर को और अपनी फिंगर से थोड़ा सा ब्लेंड कर देंगे ताकि सब कुछ ब्लेंड हो जाए। अब मैंने पूरा आई मेकअप कर लिया, बेस मेकअप कर लिया। अब आज बारी आएगी अंडर आई मेकअप की, जो कि मैं बेस मेकअप के बाद करूँगी। यहाँ पे मैंने फॉरएवर 52 की ग्रीन काजल पेंसिल ली है और इसको मैं एज काजल अप्लाई करूँगी वाटर लाइन पे।
अब मैं किसी भी आई शेडो पैलेट से एक सॉफ्ट ब्राउन सा कलर अपने एक पतले से आई शेडो ब्रश में लूँगी और उसको अंडर आई लाइन पे, जो कि वाटर लाइन के जस्ट नीचे होती है, उसे एकदम स्लोली स्लोली अप्लाई करूँगी। बहुत स्लोली स्लोली देखो किस बारीकी से मैं कलर को अप्लाई कर रही हूँ।
मैं थोड़ा सा प्रोडक्ट इस आई के लिए भी लूँगी और मैं आउटर साइड से हमेशा स्टार्ट करूँगी। जब भी मेरे पास प्रोडक्ट ज़्यादा होता है वो मैं बाहर से अंदर लाती हूँ प्रोडक्ट, अंदर से बाहर नहीं लाती हूँ। तो इसी तरीके से मैंने बाहर से अंदर प्रोडक्ट अप्लाई कर दिया। और ये करने के बाद देखो आपको फाइनल लुक में वाटर लाइन पे ग्रीन भी दिखेगा और वाटर लाइन के जस्ट नीचे थोड़ा सा ब्राउन इफेक्ट, स्मज्ड इफेक्ट भी दिखेगा। और अब इस लुक को फाइनल टच देने का टाइम आ गया है, जो कि देते हैं हम लैशेस से। ये लैश मैं गलत लगा रही थी, लेफ़्ट की राइट पे लगा रही थी। अब मैंने करेक्ट लैश करेक्ट आई पे लगा दी है।
और जैसे ही लैश फिनिश होती है I think पूरे लुक का चेंज आ जाता है।
और हमारा पूरा आई मेकअप कंप्लीट हो गया है यहाँ पे। अगर आप चाहते हो कि आप बेस मेकअप भी सीखो तो इस वीडियो का पार्ट टू का वेट करो, लेकिन उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। Don't forget to like, share, subscribe my channel.